हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं अचानक से स्किन पर होने वाले लाल रंग के चकत्तों के बारे में, जिनमें काफ़ी खुजली हो जाती है और आपकी स्किन जो है आपको बहुत उभरी हुई सी इसमें नज़र आती है। इसको जो है मेडिकल टर्म्स में urticaria या फिर हाइव्स के नाम से भी जानते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत, जैसा कि आप आप में से मैक्सिमम लोगों ने ये फील किया ही होगा, जिसको हम आम भाषा में बोलते हैं कि आपकी स्किन पे पित्त उछल गई है, बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग होता है और जो है इसमें क्योंकि खुजली बहुत ज़्यादा होती है तो एकदम से समझ नहीं आता है कि इसमें क्या किया जाए। और बच्चों को हो जाता है तो इसमें और भी ज़्यादा दिक्कत महसूस होती है, क्योंकि बच्चे को आप इचिंग करने से रोकना भी जो है कभी-कभी थोड़ा बहुत मुश्किल लगने लगता है। तो ये तो हुई इसकी जनरल बात। हम इसके सिम्टम्स की अगर बात करते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि आपकी स्किन पर लाल या फिर स्किन कलर के ही जो है चकत्ते अपीयर हो जाते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा जो है खुजली की सीवियरिटी रहती है कि आप जो है अपने आप को जो है कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप खुजली ना करें। बहुत बार आपने देखा भी होगा कि बहुत पेनफुल सी स्वेलिंग आपके लिप्स पे, आपके आईलिड्स पे या आपके गले के अंदर भी जो है हो जाती है इसमें। और ये टेंडेंसी जो है कभी-कभी छः वीक से ज़्यादा की भी बनी रहती है, मतलब आपको बहुत फ्रीक्वेंट फ्लेयर्स जो हैं इसके urticaria के आते रहते हैं कि अचानक कुछ भी खाने से, कुछ भी हवा लगने से जो है आपको बार-बार इस तरीके की प्रॉब्लम होने लगती है। तो फ्रेंड, क्या कॉज हो सकता है कि इस तरीके से अचानक ही आपकी स्किन में जो है बहुत ज़्यादा ये एलर्जी हो जाती है? तो इन रिएक्शंस का कॉज जो है कुछ एलर्जन होते हैं। तो एलर्जन वो सब्सटेंस होते हैं जिनको आपकी बॉडी पसंद नहीं करती है, मतलब कि आपका इम्यून सिस्टम जो है उन एलर्जेंस को आपकी बॉडी से बाहर निकालने के लिए एक केमिकल जिसका नाम हिस्टामिन होता है उसको रिलीज़ करता है और उस हिस्टामिन के रिएक्शन के तौर पे आपको ये स्वेलिंग और ये जो है चकत्ते जो आपकी बॉडी पे हो जाते हैं ये आपको दिखाई देते हैं। तो किस प्रकार के एलर्जन हो सकते हैं इसकी थोड़ी बात कर लेते हैं। कुछ एलर्जन जो एयरबॉर्न एलर्जन होते हैं, जैसे कि ट्रीज़ के या जो है घास से किसी को एलर्जी हो जाती है, या बहुत लोगों को पॉलन से एलर्जी होती है, या समटाइम्स आपको आपके पेट के जो बाल होते हैं उनसे जो रुआ होता है उससे भी एलर्जी हो जाती है, या फिर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण से, जैसे कि अगर आपको यूटीआई है या आपका जो है गले में कुछ दिक्कत है, इन्फेक्शन है, उसकी वजह से भी आपको इस प्रकार से urticaria हो सकता है। कुछ लोगों को बहुत एलर्जी होती है कुछ स्पेसिफिक फूड से, जैसे कि कुछ लोगों को दूध की एलर्जी होती है, पीनट्स की एलर्जी होती है, एग खाने से उनको एलर्जी हो जाती है, या फिर बहुत लोगों को फ़िश की वजह से भी एलर्जी हो जाती है। तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना होता है कि अगर आपको एलर्जी है तो आप उसको अवॉइड करेंगे।
बहुत लोग कुछ स्पेसिफिक दवाइयों के लिए एलर्जिक होते हैं, जैसे कि कुछ लोग ब्रूफिन के लिए एलर्जिक होते हैं, कुछ लोग बीपी की कुछ सर्टेन मेडिसिन के कारण से एलर्जिक होते हैं, तो वो भी एलर्जन का काम करती है। अगर आपने एक्सीडेंटली वो मेडिसिन ले लिया तो आपको तुरंत ही जो आपकी बॉडी रिएक्ट करेगी। Uh, कुछ लोग को की बॉडी इतना सेंसिटिव होती है कि अगर वो एकदम से सर्दी से गर्मी या गर्मी से ठंडे एनवायरनमेंट में चले गए तो भी उनको पित्त उछल जाती है, तो इसका भी ध्यान रखना ज़रूरी होता है। कुछ वायरल इन्फेक्शन होते हैं जिनकी वजह से भी urticaria हो जाता है, या फिर कुछ हार्मोनल इशू हो सकते हैं और कुछ ऑटो इम्यून डिजीज़ होती हैं जो urticaria का कारण बनती हैं। तो urticaria में सबसे पहले आपको यही जानना ज़रूरी होता है कि कौन सा स्पेसिफिक एलर्जन है जिसकी वजह से आपको इस तरीके की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। एक और चीज़ इसमें बहुत जानना ज़रूरी है फ्रेंड्स, आपको लगता है कि सिर्फ जो है स्किन पे चकते हो गए तो कोई बात नहीं है, हमने एंटी एलर्जिक लिया और ठीक हो गए। जैसे कि मैंने कहा कि एलर्जन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी बॉडी किसी चीज़ के लिए एलर्जिक है, अगर वो नहीं रखेंगे तो सिचुएशन कई बार कॉम्प्लिकेट हो जाती है। इसमें बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन एक एनाफिलेक्सिस जिसको हम कहते हैं वो हो जाती है कि आपको जो है आपकी बॉडी इतना सीवियरली रिएक्ट करती है कि वो लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन पहुंच जाती है, क्योंकि ऐसे में आपको जो है ब्रीदिंग की प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि आपकी बॉडी अगर एलर्जिक है किसी चीज़ के लिए तो आप उस चीज़ को इस्तेमाल नहीं करेंगे या उससे बचेंगे। अब आयुर्वेद क्या कहता है urticaria के बारे में, तो आयुर्वेद में urticaria को हम शीत पित्त के नाम से जानते हैं। यहाँ पर जो है वात और कफ दोष की वृद्धि होकर के जब लोग बाहर की ठंडी हवा के कांटेक्ट में आते हैं या यूँ कहें कि किसी एलर्जन के कांटेक्ट में आते हैं, तब ये हाइव्स या urticaria की स्थिति उत्पन्न होती है। तो इसको ठीक करने के लिए आयुर्वेद में बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं, तो उनकी हम बात करें। सबसे पहले हम हर्ब्स की बात करते हैं, कौन सी हर्ब इसमें बहुत फ़ायदा कर सकती है। तो आप इसमें गिलोय का प्रयोग कर सकते हैं। गिलोय नेचुरली आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाएगी। टर्मरिक यानी कि हल्दी इसमें बहुत फ़ायदा करती है। आप आंवला का प्रयोग कर सकते हैं और जो है इसमें नीम जो है बहुत इफ़ेक्टिव औषधि के रूप में ही काम करती है। तो आप इन हर्ब्स का इस्तेमाल करके अपने urticaria की प्रॉब्लम को कंट्रोल में ला सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ homeremedies हैं कि जब आपको हो जाए तो आप क्या कर सकते हैं। आप जो हैं अगर नीम के पत्तों को उबाल करके उस पानी में अगर नहाएंगे तो उसमें जो है आपका urticaria काफ़ी कंट्रोल में रहता है। अगर आपको पित्त की प्रॉब्लम हो ही गई है या फिर आपको लगता है कि हवा लगने से या कैसे भी हो जाती है, तो आप अपना बॉडी पे कोकोनट ऑयल या मस्टर्ड ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपकी urticaria की प्रॉब्लम पुरानी हो गई, जैसे कि हमने कहा कि अगर छः महीने से ज़्यादा आपको ऐसा हो रहा है बार बार से, तो आप पंचकर्म की हेल्प ले सकते हैं। आयुर्वेद में जो है कुछ थेरेपीज़ बताई गई हैं जो urticaria में बहुत अच्छा काम करती हैं। इसमें कुछ थेरेपीज़ के नाम हम यहाँ पर लेना चाहेंगे तो उसमें अभ्यंग यानी कि स्नेहन, आपका बॉडी मसाज आप करा सकते हैं। उसके बाद लेप होता है, लेप में कुछ जो है ठंडी औषधियों का लेप किया जाता है। ऐसे ही परिषेक में परिषेक में आपकी बॉडी को हम कुछ औषधियों से इन्फ्यूज़्ड वाटर का शावर दे रहे हैं। और इसके बाद आप अपनी बॉडी के दोषों को बैलेंस करने के लिए वमन या फिर विरेचन की हेल्प ले सकते हैं। तो आपके जो भी पंचकर्मा थेरेपिस्ट डॉक्टर होंगे वो आपकी कंडीशन को देखते हुए आपको एडवाइस करेंगे कि क्या आपके लिए अच्छा रहेगा, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही जो है आप कोई भी थेरेपी ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, अगर मेडिसिन की बात करें तो कुछ मेडिसिन स्पेसिफिकली urticaria के लिए, शीतपित्त के लिए बताई गई हैं। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है हरिद्राखंड का आप प्रयोग करेंगे। इसमें आरोग्यवर्धिनी वटी इसमें बहुत अच्छा काम करती है। इसके बाद फ्रेंड्स पटोल, कटु रोहिणी आदि कषाय, ये बहुत अच्छी औषधि है urticaria के लिए। अविपत्ति का चूर्ण इसमें काफ़ी इफ़ेक्टिव रहता है और लेप के तौर पे आप पंचवलकल लेप का प्रयोग इसमें कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने हर्ब्स की, रेमेडीज़ की, मेडिसिन की सारी बात इसमें कर ली। इसके बाद जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि prevention is always better than cure, तो इसमें प्रिवेंशन का ध्यान ख़ास तौर से रखना है कि आपको अगर मालूम है कि आपकी बॉडी किस चीज़ के लिए एलर्जिक है तो आपको उन एलर्जी से दूर रहना है। अपने आप को एक्सट्रीम टेम्परेचर चेंज से बचाएं। कपड़े जो हैं बहुत ज़्यादा टाइट फिट नहीं पहने, हल्के कपड़े पहने। स्ट्रेस का अगर कोई काम है या आपको बहुत ज़्यादा वर्कलोड है तो उसमें के समय भी आपको थोड़ा सा ब्रेक ले लेना चाहिए ताकि आपका जो ब्रेन है वो इसमें उसको आराम रहे। इसके बाद अगर कोई साबुन या डिटर्जेंट आप प्रयोग करते हैं और आपको मालूम है उससे एलर्जी होती है तो आपको जिसमें इसमें माइल्ड से माइल्ड जो है चीज़ें जो हैं आपको निकालनी ज़रूरी हैं ताकि आपकी बॉडी को वो एलर्जिक ना बनाए। तो इसमें जो है आपने देखा कि आप किस प्रकार से अपनी इस शीत पीत की समस्या से, urticaria से निजात पा सकते हैं। इसमें कोई मुश्किल नहीं है, सिर्फ आपको ख़ास ध्यान ये ढूंढना है कि आपकी बॉडी किस चीज़ के प्रति एलर्जिक है। तो अगर आप ये ध्यान रखेंगे और आयुर्वेद की मदद लेंगे तो आपको ज़रूर अपने ये urticaria की प्रॉब्लम से जल्दी आराम मिल जाएगा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.